Dear students, Platform of Learning YouTube channel पर हम इस वीडियो में 9th क्लास की इंग्लिश सब्जेक्ट की Worksheet नंबर 2 का सॉल्यूशन एक्सप्लेन करने जा रहे हैं। वीडियो को पूरा ज़रूर देखें और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। स्टार्ट करते हैं Worksheet number 2। Article a an the. हमारे पास तीन तरह के आर्टिकल होते हैं, ए, एन एंड द। यहाँ पर हम इस वर्कशीट में हम द आर्टिकल के बारे में पढ़ेंगे। द जो है वो डेफिनेट आर्टिकल होता है और ए और एन जो है वो इनडेफिनेट आर्टिकल्स हैं। तो यहाँ पर हम डेफिनेट आर्टिकल द के बारे में पढ़ते हैं। A definite article is used when we want to refer to a particular person or object. Example the. हम डेफिनेट आर्टिकल वहाँ पर यूज़ करते हैं जहाँ पर हम किसी पर्टिकुलर पर्सन या पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट के बारे में बात कर रहे होते हैं। पर्टिकुलर का मतलब है स्पेसिफाइड। स्पेसिफाइड पर्सन या ऑब्जेक्ट के बारे में बात करते हैं तब हम आर्टिकल द लगाते हैं। देखिए यहाँ पर इसके यूजेस गिवन हैं। We use the with a singular और प्लूरल नाउन। नाउन हमारे पास सिंगुलर भी हो सकती है और प्लूरल भी। नाउन पता है आपको क्या होती है? किसी भी, अ, पर्सन का नेम, प्लेस का, थिंग का या एनिमल का। Name of a person, place, animal और थिंग इज कॉल्ड नाउन। और सिंगुलर का मतलब होता है एक वचन और प्लूरल का मतलब होता है बहुवचन। जैसे मैं आपको एक बार एक्सप्लेन कर देती हूँ। अगर मान लो हम बॉय की बात कर रहे हैं तो वो सिंगुलर नाउन है और अगर हम बॉयज़ की बात कर रहे हैं तो वो प्लूरल नाउन है। तो इसने कहा है ए सिंगुलर और plural noun when it is clear, obvious which person और thing we are talking about. जब हमारे पास ये क्लियर होता है कि हम किस पर्सन और किस थिंग के बारे में बात कर रहे हैं तो हम डेफिनेट आर्टिकल द लगाते हैं। जैसे एक एग्जाम्पल गिवन है, the exercise you did today was difficult. जो एक्सरसाइज तुमने अभी की है वह डिफिकल्ट है। दैट मीन्स हम उस एक्सरसाइज के बारे में बात कर रहे हैं जो हमने अभी करी है। तो यहाँ पर क्या लगाएंगे हम? We use the. नेक्स्ट है uncountable noun when a particular और definite reference is made to them. किसी भी अनकाउंटेबल नाउन के साथ हम आर्टिकल द लगाते हैं। अनकाउंटेबल का मतलब होता है जिसे हम काउंट नहीं कर सकते। जैसे the milk is tasty, milk है, अब मिल्क को तुम काउंट कर सकते हो? मिल्क को हम केजी में, 2 केजी में तोल सकते हैं कि हमने कितना दूध लिया है, लेकिन अगर हम उसकी गिनती करना चाहें कि मिल्क 1 है, 2 है, 3 है, 4 है, तो उसे हम काउंट नहीं कर सकते।
तो किसी भी अनकाउंटेबल नाउन के साथ हम क्या लगाते हैं? द लगाते हैं। Next third, adjectives in the superlative degree. हमने डिग्री पढ़ी है, डिग्री की तीन फॉर्म होती हैं, उसमें सुपरलेटिव डिग्री के साथ हम हमेशा द लगाते हैं। सुपरलेटिव डिग्री का मतलब होता है कि जैसे यहाँ पर एग्जाम्पल गिवन है आपको, Rohan is the best athlete in our school team. Rohan हमारी स्कूल टीम का सबसे बढ़िया एथलीट है, द बेस्ट एथलीट। तो यहाँ पर हम क्या लगाएंगे? द लगाएंगे। हमें पता है बेस्ट जो है वो सुपरलेटिव डिग्री है। गुड, बेटर, बेस्ट, तो best is superlative degree. In superlative degree we use the. Next है fourth point, something that is unique और देयर इज ओनली वन। जो चीज़ अलग है और एक है उसके साथ हम हमेशा द लगाते हैं। जैसे द सन, हम कहीं भी चले जाएं सन हमेशा एक ही होता है। मून, मून हमेशा एक ही होता है। तो सन और मून के साथ हम क्या लगाएंगे? द लगाएंगे। नेक्स्ट है point number five, names of a river और seas, oceans, mountains ranges and deserts always in capital. ये हमेशा कैपिटल लेटर्स में लिखे हुए मिलेंगे आपको। किसी भी रिवर का नेम है, सी का नेम है, ओशियन का नेम है, माउंटेन रेंजेस का नेम है या डेजर्ट है, तो उनसे पहले हम हमेशा द लगाते हैं। जैसे देखिए यहाँ पर दिया हुआ है the Ganga, Ganga is a holy river, तो द लगाएंगे हम। The Arabian Sea, name of a sea, the लगाएंगे। द हिमालयाज, माउंटेन रेंजेस है तो द लगाएंगे। द सहारा डेजर्ट, डेजर्ट का नाम है सहारा, तो यहाँ पर हम क्या लगाएंगे? द लगाएंगे। Next point number six, nouns that represent the whole class. एक ऐसी नाउन जो पूरी क्लास को रिप्रेजेंट कर रही है, उससे पहले हम हमेशा द लगाते हैं। नाउन मैं आपको बचा, बता चुकी हूँ कि क्या होता है। Name of a person, place, animal और थिंग इज कॉल्ड नाउन। यहाँ पर आपको दिया गया है the tiger is our national animal. देखिए यहाँ पर टाइगर क्या है? Name of a animal. Tiger जो है वो हमारा नेशनल एनिमल है, तो यह पूरी की पूरी क्लास को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो इसीलिए हम यहाँ पर क्या लगाएंगे? द लगाएंगे। नेक्स्ट है point number seven, directions, cardinal points. किसी भी डायरेक्शन के लिए हम द लगाते हैं, जैसे नॉर्थ, ईस्ट, वेस्ट, साउथ। यहाँ पे लगाया हुआ है इन्होंने वेस्ट, डायरेक्शन नेम है तो द लगाएंगे। The west, the south east direction, the north west direction. तो यहाँ पर आपको डेफिनेट आर्टिकल्स द के पॉइंट्स दिए गए हैं कि हम द को कब यूज करते हैं। इन्हें अच्छे से पढ़िए, आपको समझ में आ जाएगा।
आगे देखिए क्या दिया गया है। Point B, add a an the in the following passage. आपको यहाँ पर एक पैसेज गिवन है, इसमें आपको तीनों आर्टिकल्स ए, एन और द फिल करने हैं। Dash elephant has escaped from dash the zoo. इसने बोला है एन एलिफेंट, एलिफेंट में ई की साउंड आ रही है, E, E is a vowel, vowel से पहले हम हमेशा एन यूज करते हैं, तो यहाँ पर हमने एन लगाया है। An elephant has escaped from the zoo. वो एल-, एक एलिफेंट जू से एस्केप, एस्केप मतलब होता है भाग जाना, भाग गया है। It has taken shelter in a nearby school, और उसने एक स्कूल में शेल्टर ले लिया है, शरण ले ली है। Everyone in the neighbourhood seems to be extremely scared. उसके आसपास के जो नेबरहुड हैं, मतलब आसपास के जो जगह वाले लोग हैं, वह बहुत ज़्यादा स्केयर्ड हो गए हैं, डर गए हैं। No one is ready to face the elephant, कोई भी उस एलिफेंट को फेस करने के लिए रेडी नहीं है। तो यहाँ पर देखिए उसी एलिफेंट की बात कर रहे हैं हम जो ऊपर एस्केप हो गया है, भाग गया है। तो यहाँ पर हमने कौन सा आर्टिकल लगाया, डेफिनेट आर्टिकल द यूज किया है हमने। Dash zoo officials have been called to capture dash elephant. The zoo officials, अब उसी जू की बात कर रहे हैं जो जू ऊपर गिवन था कि जू से एक एलिफेंट भाग गया है। तो उस जू के जो ऑफिशियल्स हैं वो उस, आ, मतलब उन्होंने एलिफेंट को कैप्चर करने के लिए, उन्होंने एलिफेंट को कैप्चर, कैप्चर करने की कोशिश की है। तो आपको समझ में आया ये पैसेज। इस पैसेज में हमने तीनों आर्टिकल्स ए, एन और द का यूज बताया है। आगे करते हैं part number C, fill in the blanks with the suitable article a, an and the. यहाँ पर भी आपको तीनों आर्टिकल्स फिल करने हैं। I saw a dolphin show yesterday, मैंने एक डॉल्फिन का शो देखा कल। Dash Red Fort is situated in Delhi, the Red Fort is situated in Delhi. Lal Qila जो है वो एक ही है, स्पेसिफिक चीज़ है, तो इससे पहले हमने यूज़ क्या किया है, द लगाया है। Ram helped an old man in crossing the road. Ram ने और अब देखिए यहाँ पर हमने एन क्यों लगाया है, ओल्ड। ओल्ड जो है O start with O gives vowel sound A E I O U. हमारे पास पांच वोवल होते हैं ए ई आई ओ यू, इनसे पहले हम हमेशा एन लगाते हैं। In crossing the road. We have a beautiful garden. अब यहाँ पर हमने ब्यूटीफुल, बी जो है वो कॉन्सोनेंट की साउंड दे रहा है, तो इससे पहले हम क्या लगाएंगे, a. We have a beautiful garden, the garden is full of roses. अब हमने जोन से गार्डन की बात यहाँ पर करी है उसी गार्डन के बारे में लिखा हुआ है कि वो रोजेस सो, रोजेस से फुल है, तो यहाँ पर हमने डेफिनेट आर्टिकल द यूज किया। There is a little milk in the jar, little milk, there is a little milk in the jar. Next है I saw an accident of a car. Accident start with A, so we use an vowel. Of a car start with C, this is consonant, so we use a. तो ये था बच्चों वर्कशीट का पूरा सॉल्यूशन। उम्मीद है बच्चों आपको ये वर्कशीट अच्छे से समझ में आ गई होगी। फिर भी अगर आपको कोई क्वेरी है या कोई डाउट है तो वीडियो के कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिए। मैं आपके कमेंट का जल्दी से जल्दी रिप्लाई करने की कोशिश करूँगी। वीडियो को लाइक और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर कीजिए। Thanks for watching. Have a nice day.